Hello everyone, welcome back to my channel SBM political science. हम थिंकर्स पढ़ रहे थे और थिंकर्स की सीरीज में आज हम पढ़ेंगे थॉमस एक्विनोस को। थॉमस एक्विनोस अपने युग के एक महान विचारक थे, जिनका जन्म 1225 ईस्वी में हुआ था और उनकी मृत्यु हो गई 1274 में। यह मध्य युगीन विचारक थे, एक धर्म मीमांसक विचारक थे। उनके समय में अरस्तु की एक बुक है पॉलिटिक्स, उसका लैटिन वर्जन आया था, जिससे वे बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे। वो इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने अरस्तु के दर्शन और उनके समय में प्रचलित मसीही धर्म की मान्यताओं को मिलाकर अपने नैतिक, सामाजिक और राजनैतिक सिद्धांत प्रस्तुत किए, जो आगे चलकर रोमन कैथोलिक शिक्षा का आधार बने। सबसे बड़ी बात कि वो अरस्तु से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और धर्म से जुड़े हुए विचारक थे। उन्होंने धर्म की नैतिकता को अपने दर्शन में बहुत अच्छे से समावेशित किया। आज हम उनके महत्वपूर्ण सिद्धांत और उन्होंने जो विचार प्रस्तुत किए उनके बारे में पढ़ेंगे। उनका पहला विचार है प्राकृतिक कानूनों पर। उन्होंने प्राकृतिक कानून का सिद्धांत प्रस्तुत किया। थॉमस एक्विनोस की एक किताब है सुमा थियोलॉजिया, जिसमें उन्होंने चार प्रकार के कानूनों का वर्णन किया। पहला है शाश्वत कानून, दूसरा है प्राकृतिक कानून, तीसरा है दिव्य कानून और चौथा है मानवीय या सकारात्मक कानून। थॉमस एक्विनोस के अनुसार शाश्वत कानून ईश्वरीय कानून है, जिनको ईश्वर ने बनाया है और यह मानव के सद्विवेक पर आधारित होते हैं। शाश्वत कानूनों में ईश्वर ने जिस उद्देश्य से या जैसे सृष्टि की रचना की है उसका स्पष्टीकरण होता है। इस कानूनों में ईश्वर की सूझबूझ और ईश्वर की योजना का पता चलता है। इस तरह शाश्वत कानून ईश्वर के बनाए हुए वो कानून हैं जिनसे सृष्टि चलती है। उसके बाद आता है प्राकृतिक कानून। प्राकृतिक कानूनों को हम शाश्वत कानून का एक अंग मान सकते हैं, क्योंकि शाश्वत कानून ईश्वर ने बनाए हैं और उसी का एक भाग है प्राकृतिक कानून, जो सांसारिक जीवन में हम जिनका पालन करते हैं। प्राकृतिक कानून विवेक पर आधारित होते हैं, यह सांसारिक होते हैं, यानी कि सांसारिक मनुष्य इन नियमों का पालन करते हैं। यह मनुष्य के स्वभाव में स्थापित होते हैं, इनको बाहर से लागू नहीं करना पड़ता। जिस तरह मनुष्य में शुभ की और झुकाव पाया जाता है तो वो अपने आप ही इन कानूनों का पालन करता है। जैसे आत्मरक्षा है, अपने बच्चों का पालन पोषण है, तो वो अपने अच्छे के लिए दूसरे का भी अच्छा सोचता है।
क्योंकि केवल मनुष्य की विवेक विशेषता होती है कि उसमें विवेक पाया जाता है, उसमें ज्ञान पाया जाता है। इस तरह प्राकृतिक कानून ज्ञान का विषय है। उसी आधार पर मनुष्य अपने साथ रहने वालों को हानि नहीं पहुंचाता, क्योंकि उसे पता है कि अगर उसने किसी को हानि पहुंचाई तो उसे भी कोई हानि पहुंचा सकता है। इस तरह ये प्राकृतिक कानूनों से लोग मिलजुल कर रहते हैं। प्राकृतिक कानून सत्य व न्याय पर आधारित हैं, जिसके लोग एक दूसरे को समानता से बंटवारा करते हैं, क्योंकि राजा भी प्राकृतिक कानूनों का पालन करता है और वह प्राकृतिक और दिव्य सत्ता के प्रति उत्तरदायी होता है। उसके बाद है दिव्य कानून। दिव्य कानून धर्मादेशों पर आधारित होते हैं। यह धर्म ग्रंथों में पाए जाते हैं, जैसे गीता है, कुरान है। तो धार्मिक ग्रंथों में जिन कानूनों का वर्णन है वो क्या है? दिव्य कानून है। और यह प्राकृतिक कानून के पूरक होते हैं जो इन मनुष्य का मार्गदर्शन करते हैं, यानी कि दिव्य कानून मनुष्य का मार्गदर्शन करते हैं, जिसके आधार पर वो प्राकृतिक नियमों का या मानवीय कानूनों का पालन करते हैं। उसके बाद है मानवीय या सकारात्मक कानून। मानवीय या सकारात्मक कानून वो कानून है जो संस्थाओं के प्रशासन के लिए बनाए जाते हैं, जैसे सरकार अपना प्रशासन चलाने के लिए या अपने राज्य को चलाने के लिए जिन कानूनों का निर्माण करती हैं वो मानवीय या सकारात्मक कानून होते हैं। लेकिन कुछ विचारक मानते हैं कि प्राकृतिक कानून धीरे-धीरे बदल जाते हैं और मानवीय कानून उस पर हावी हो जाते हैं। लेकिन एक्विनोस का मानना था कि प्राकृतिक कानून इतने विस्तृत हैं कि इनसे हम मानवीय कानूनों को प्राप्त कर सकते हैं। ये बदलते नहीं हैं, लेकिन समय के साथ इनका विस्तार जरूर हो सकता है। इस तरह से थॉमस एक्विनोस ने प्राकृतिक कानूनों को बहुत ज़्यादा महत्व दिया। उनका मानना, उनके अनुसार प्राकृतिक कानून ही सभी का दूसरे कानूनों के लागू होने या बनाने या उनके संचालन के लिए प्राकृतिक कानून सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। उनके अनुसार मनुष्य की सबसे बड़ी प्रवृत्ति होती है कि वे ईश्वर के बारे में सत्य की जिज्ञासा रखता है और सामाजिक जीवन में उपभोग करना चाहता है और सुख और शांति से वो रहना चाहता है। और आगे थॉमस एक्विनोस ने मानव के स्वभाव पर अपने विचार प्रस्तुत किए। थॉमस एक्विनोस का मानना था कि मनुष्य धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक प्राणी है, यानी वह धर्म, समाज और राजनीति तीनों को महत्व देता है और वह तीनों का उपभोग या तीनों में जो भागीदारी है वो करने की क्षमता रखता है। उनका मानना था कि मनुष्य एकमात्र सचेतन और विवेकशील प्राणी है, यानी कि इस सृष्टि में मनुष्य ही एकमात्र ऐसा प्राणी है जिसके पास चेतना है और विवेक है। इस तरह मनुष्य को एक सकारात्मक पक्ष, सकारात्मक पक्ष से वो इसके स्वभाव का चित्रण करते हैं। उसके बाद थॉमस एक्विनोस ने अपने विचार रखे युद्ध पर। थॉमस एक्विनोस की महत्वपूर्ण अवधारणा है न्यायपूर्ण युद्ध। थॉमस एक्विनोस ने कहा कि युद्ध न्यायपूर्ण हो सकता है, लेकिन इसके लिए दो शर्तें हैं। पहला है कि इसका उद्देश्य या ध्येय है वो न्यायपूर्ण होना चाहिए। दूसरा है कि युद्ध में जो व्यवहार किया जाता है वो भी न्यायपूर्ण होना चाहिए। इस तरह अगर उसका उद्देश्य न्यायपूर्ण है और व्यवहार भी न्यायपूर्ण है तो युद्ध न्यायपूर्ण हो सकता है। इस प्रकार वो युद्ध का समर्थन करते हैं अगर वो न्यायपूर्ण हो तो। उसके बाद उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय कानून के विकास का संकेत, मतलब कि उन्होंने युद्ध को न्यायपूर्ण कहने के साथ ये संकेत दिया कि अंतर्राष्ट्रीय कानून का विकास होना चाहिए। इसके अलावा एक्विनोस ने प्राकृतिक कानूनों का अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में लागू करने का प्रयास किया। ये जो प्राकृतिक कानून है, इन्होंने कहा कि इनको अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में लागू करना चाहिए। इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक समुदाय यानी राज्य पर उनके क्या विचार थे वो पढ़ेंगे। थॉमस एक्विनोस ने संत ऑगस्टाइन के निराशावाद को अस्वीकार किया और अरस्तु के जो राज्य पर विचार थे उससे अरस्तु बहुत ज़्यादा प्रभावित, सॉरी एक्विनोस बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए हैं। जिस प्रकार अरस्तु का मानना था कि राज्य का अस्तित्व सदजीवन के लिए है, उसी प्रकार एक्विनोस ने भी ये माना कि मनुष्य का अस्तित्व राज्य से है। एक्विनोस प्राकृतिक संस्था मानते थे राज्य को, जिस तरह अरस्तु भी प्राकृतिक संस्था मानते थे। एक्विनोस का मानना कि यह प्राकृतिक संस्था तर्क और विवेक पर आधारित है। राज्य उनके समय में कुछ विचारकों का ये मानना था कि राज्य पाप का फल है, क्योंकि पाप बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, मत्स्य न्याय की स्थिति थी, इसलिए राज्य का जन्म हुआ। लेकिन एक्विनोस इसके विपरीत ये मानते हैं कि राज्य या राजनीतिक समुदाय पाप का फल नहीं है। पाप अगर नहीं होता दुनिया में फिर भी राज्य होता, यानी कि राज्य का निर्माण तब भी होता अगर उसमें कोई भी पाप जैसी गतिविधि नहीं होती। इस तरह एक्विनोस का मानना है कि मनुष्य की पूर्णता राज्य से ही संभव है। अगर राज्य नहीं है तो मनुष्य अपना पूर्ण विकास नहीं कर सकता। इस तरह वो राजनीतिक समुदाय को पूर्ण समुदाय कहते हैं। जिस तरह एक वस्तु को पूर्णता पूर्णता से बनाने के लिए उसके विभिन्न अंशों और उसको मिलाकर उसके पूर्ण रूप दिया जाता है, उसी प्रकार राज्य और मनुष्य आपस में मिलकर एक पूर्ण समुदाय का निर्माण कर सकते हैं। इसके बाद एक्विनोस संविधान पर भी महत्व देते हैं या संवैधानिक जो विद्या होती है उनको भी वो महत्व देते हैं। लेकिन एक्विनोस मानते हैं कि संविधान सिर्फ सद्गुणों और शासकीय तर्क बुद्धि पर आधारित होना चाहिए, यानी कि ऐसे शासक द्वारा निर्मित हो जिसमें तर्क बुद्धि हो और जिसमें सद्गुणों का समावेश हो। इस तरह तर्क, विवेक और प्राकृतिक कानून इन पर आधारित संविधान ही मान्य होगा, या फिर इसी प्रकार के संविधान को वैधता दी जाएगी जिसमें तर्क हो, विवेक हो और प्राकृतिक कानूनों का समावेश हो, जो सद्गुणों पर आधारित हो और शासकों द्वारा बनाया गया हो, जिसमें तर्क बुद्धि इस्तेमाल की गई हो। एक्विनोस मानते हैं कि सांसारिक अस्तित्व की सार्थकता व सिद्धि राज्य से ही संभव है, यानी राज्य के वो साधन मानते हैं सांसारिक अस्तित्व और सार्थकता का। अगर संसार का अस्तित्व बनाए रखना है और उसकी सार्थकता का सिद्ध करना है तो हमें राज्य का इस्तेमाल ज़रूरी है या राज्य का निर्माण ज़रूरी हो जाता है। लेकिन इसी सा इसी क्रम में उन्होंने ये भी विचार रखा कि राज्य की सत्ता असीमित नहीं हो सकती, क्योंकि अगर शासक अत्याचार करने लग जाए तो उसका विरोध ज़रूरी हो जाता है। इसलिए वो असीमित सत्ता का समर्थन नहीं करते हैं और जनता को अत्याचार होने पर उसके विरोध का अधिकार भी देते हैं। उन्होंने राज्य को इतना अधिक महत्व दिया, लेकिन फिर भी उन्होंने धर्म को स्वतंत्र रखा, क्योंकि वो धार्मिकता से जुड़े हुए विचारक थे, इसलिए उन्होंने धर्म को राज्य के अधीन नहीं किया। उन्होंने राज्य और चर्च में सत्ता का विभाजन कर दिया। धर्म अपने मामलों में स्वतंत्र है और वो राज्य के मामलों में दखल अंदाजी नहीं कर सकता। लेकिन अगर राजा कानून बनाते समय प्राकृतिक कानूनों का पालन नहीं करे और वो अपने मन माने कानून बना दे तो धर्म या धार्मिक सत्ता राजा के मामलों में दखलंदाजी कर सकती है। लेकिन अगर राजा प्राकृतिक कानूनों के अनुसार अपने शासन का संचालन कर रहा है तो धर्म या धार्मिक सत्ता राजा के कानूनों या राजा के शासन संचालन में दखलंदाजी नहीं कर सकती। धर्म केवल विधि निर्माण के मामलों में और वो भी तब जब प्राकृतिक कानूनों का उल्लंघन हो तो दखलंदाजी कर सकते हैं। इस प्रकार राजनीतिक समुदाय पर अरस्तु के विचारों से एक्विनोस काफ़ी हद तक प्रभावित हैं और उन्हीं से विचार ग्रहण करके और जो धार्मिक मान्यता है उनको मिलाकर उन्होंने अपना राज्य पर दर्शन दिया।
अब आगे है संपत्ति और व्यापार पर एक्विनोस के क्या विचार थे। संपत्ति पर जो विचार है वो अरस्तु से प्रभावित हैं या अरस्तु का उन्होंने समर्थन किया है, लेकिन व्यापार के मामले में उन्होंने अरस्तु का इतना समर्थन नहीं किया। अरस्तु के विचारों से प्रभावित होकर उन्होंने अपनी संपत्ति पर जो विचार रखे हैं वो इस प्रकार है कि एक्विनोस ने भी निजी संपत्ति का समर्थन किया है, जिस तरह अरस्तु ने भी किया था, क्योंकि एक्विनोस का मानना है कि समाज के व्यवस्थित संचालन के लिए निजी संपत्ति ज़रूरी हो जाती है। लेकिन इसके साथ ही उनका मानना था कि अगर मनुष्य की या एक मानव की आवश्यकता पूर्ति हो जाए और वो अपने सीमित लाभों के लिए थोड़ी सी संपत्ति रख ले, उसके बाद भी अगर उसके पास अतिरिक्त संपत्ति बच जाए तो उस पर निर्धन वर्ग का हक होगा। यानी कि बहुत ज़्यादा वो इकट्ठी नहीं कर सकता संपत्ति, उसके पास तो बहुत ज़्यादा अतिरिक्त संपत्ति है वो गरीबों में बांट देनी चाहिए, उस पर गरीब वर्ग का हक है। इस प्रकार उन्होंने निजी संपत्ति का समर्थन किया, लेकिन बहुत ज़्यादा एक संपत्ति इकट्ठी करने के वो विरोधी थे। इस प्रकार उन्होंने कल्याण की भावना का समर्थन किया। उन्होंने, उनके अनुसार अगर आवश्यकता पूर्ति के लिए एक इंसान अगर चोरी करे तो वो पाप नहीं है, यानी कि अगर एक भूखा आदमी किसी के घर से रोटी चुरा ले तो उसे हम पाप नहीं कह सकते, क्योंकि वो उसने अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए किया था। इस प्रकार वो निजी संपत्ति का समर्थन करते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा अतिरिक्त संपत्ति का समर्थन नहीं करते हैं। आगे है व्यापार पर क्या विचार है। व्यापार का वो सीमित समर्थन करते हैं, क्योंकि एक्विनोस का मानना है कि किसी भी राज्य में एक वस्तु की कमी हो सकती है या अधिकता हो सकती है, इसलिए व्यापार ज़रूरी हो जाता है। लेकिन फिर भी उनका मानना है कि आत्मनिर्भर राज्य ही श्रेष्ठ है, कि उसे कोशिश करनी चाहिए कि व्यापार ना करना पड़े, क्योंकि उनके समय में जो धर्म ग्रंथ थे वो उस व्यापार को अच्छा नहीं मानते थे। धर्म ग्रंथों में ये कहा जाता था कि सच्चा ईसाई है वो कभी सौदागर नहीं हो सकता। इस पर उनका भी प्रभाव था धर्म ग्रंथों का, और थोड़ा प्रभाव अरस्तु का। इन सबसे जो उन्होंने विचार प्रस्तुत किया उनके अनुसार सौदागर जितने कम हो उतना अच्छा है, यानी कि व्यापार जितना कम हो उतना अच्छा है। उन्होंने सीमित समर्थन प्रदान किया और राज्य को आत्मनिर्भर बनने की कोशिश करनी चाहिए। इसी के साथ उन्होंने उचित मूल्य का समर्थन किया। उचित मूल्य के मामले में उनका मानना था कि उचित मूल्य विक्रेता की लागत से सॉरी विक्रेता की लागत से निर्धारित होना चाहिए, बाजार की मांग से नहीं। यानी कि बाजार में मांग कम हो ज़्यादा हो उससे लागत मूल्य पर फर्क नहीं पड़ना चाहिए। वो एक जिसने भी वस्तु बनाई है या उसका उत्पादन किया है, उसमें कितना खर्चा आया है, उसने कितनी मेहनत की है, उसके बेस पे उचित मूल्य का निर्धारण होना चाहिए।
thomas Aquinas के समय में यूरोप में आर्थिक गतिविधियाँ बढ़ रही थी और साथ ही धार्मिक सत्ता का प्रभुत्व था। तो इन दोनों से, दोनों के बीच अन्य संस्थाओं की वैधता स्थापित करने के लिए उन्होंने अरस्तु के तार्किक पक्ष को और धर्म के नैतिक पक्ष, इन दोनों को मिलाकर अपने समस्याओं का व्यवहारिक समाधान प्रस्तुत किया और वो इसमें सफल भी हुए। इस तरह उन्होंने अपना बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया है हमारे इस राजनीतिक दर्शन में और इनका योगदान हमेशा याद रखा जाएगा। और इसी के साथ हमारा ये लेक्चर पूरा होता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.